साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मजा मा केम छो कसा आइस। साथियों आज एक इम्पॉर्टेंट निर्णय मैं आपके राइट्स को लेकर डिस्कस करने वाला हूं। एक इम्पॉर्टेन्ट जजमेंट जो कि ऑनरेबल पटना हाई कोर्ट का है, जिसमें ना केवल आपके राइट्स को Recognize किया गया अपितु ये कहा गया the right to get the speedy trial is a fundamental right, और इस राइट को आर्टिकल 21 संविधान का एक अभिन्न अंग भी जो है माना गया है। साथियों इस मामले में ACCUSED का ट्रायल लंबे टाइम तो चलता रहा। ACCUSED ने निवेदन भी किया कि प्रॉसिक्यूशन अपने गवाह पेश करें। जब प्रॉसिक्यूशन अपना गवाह पेश नहीं करे तो Ultimately उसने गवाह बंद करने की जो है अर्जी लगाई, पर ट्रायल कोर्ट ने Recognize किसी भी रूप में ACCUSED के राइट को नहीं किया। तो Ultimately ACCUSED जो है हाई कोर्ट गया और उसने हाई कोर्ट से कहा कि मेरे राइट्स जो हैं अफेक्ट हो रहे हैं, ऑलरेडी जितनी प्रोसीडिंग्स थी उससे मैं बरी हो चुका हूँ, तो ये अनवारंटेड केस मेरे राइट्स को अफेक्ट कर रहा है, तो प्रोसीडिंग को रद्द किया जाए। तो हाई कोर्ट ने क्या किया, क्या निर्णय लिया, ये हमें समझना होगा और साथ साथ कंसेप्चुअल पर्सपेक्टिव क्या थे उसको भी समझना होगा, ताकि हम अपने राइट्स को ईजिली Recognize करते हुए उसे इन्फोर्स करा सकें। साथियों क्रिमिनल ट्रायल कोई भीख नहीं है। जब कोई व्यक्ति ट्रायल फेस करता है, खासकर तब जब वो इनोसेंट है, तो उससे पूछिए वो किस परिस्थिति को फेस कर रहा है, क्योंकि केस लड़ना इतना आसान काम नहीं है। आपको सबसे पहले एक एडवोकेट चाहिए, उसकी फ़ीस को बियर करना है, अदर खर्चे भी हैं। तो क्रिमिनल ट्रायल कहना आसान है, बट ट्रायल लड़ना आसान काम नहीं है, क्योंकि रिस्क है कि अगर जज ने सही इंटरप्रिटेशन नहीं करा, फैक्ट्स को सही Recognize नहीं करा, कन्विक्शन हो गया, तो फिर हाई कोर्ट जाओ, और हाई कोर्ट से भी निर्णय सही नहीं हुआ तो सुप्रीम कोर्ट जाओ, या नीचे हम जीते हुए हैं, ऊपर अपील हो गई स्टेट के द्वारा, हाई कोर्ट ने फैसला पलट दिया तो फिर सुप्रीम कोर्ट जाओ। तो ऐसे कई ट्रबल जो है ACCUSED को फेस करने पड़ते हैं। तो उसका अंत क्या है? उसका अंत तभी होगा कि जब आपके राइट्स को आप समझेंगे, उसको प्रॉपरली इन्फोर्स करा पाएंगे, तभी आपको जो है एक प्रॉपर चीज़ कंसेप्चुअल पर्सपेक्टिव में समझ में भी आएगी, और अगर कोई आपके राइट्स को अफेक्ट कर रहा है तो तुरंत ही उसके सुधार के लिए, उसकी मरम्मत के लिए, उसके विंडिकेशन के लिए आप स्टेप्स जो है उठा पाएंगे। ठीक है जी, चलें आगे। साथियों हालांकि प्रोविज़न है prevention of corruption act में स्पीडी ट्रायल का, बट इसको हम Recognize या इसको एक्सरसाइज नहीं करते हैं। लोग बोलते हैं केस लंबा चलाओ इसका फ़ायदा होगा। आप जितना केस फास्ट चलाओगे उसमें आपका ही फ़ायदा है, क्योंकि अगर आप बार बार ये कहते हो कि सब गवाह बुलाए जाएँ, गवाह नहीं आते हैं, तो आप गवाह को बंद करने की मांग भी कर सकते हो। और इसके साथ साथ जो आपके संवैधानिक अधिकार हैं उसको भी डिफरेंट कोर्ट्स ने Recognize किया है, और ख़ासकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस पर विशेष महत्व देते हुए ये लिखा है कि the right to get a speedy trial is a fundamental right, और ये आर्टिकल 21 का अभिन्न अंग है और इसको Recognize करना ही करना चाहिए। क्लियर है? चलिए साथियों, जजमेंट का नाम है Manohar Kumar Verma versus state of Bihar. Note कर लिया आपने? और जजमेंट जो है पास किया है पटना हाई कोर्ट ने, और जजमेंट का डेट है 22 दिसंबर 2022, तो रिसेंट जजमेंट है, और रिट नंबर है 1252/2019।
जजमेंट में इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या ही निकल के कि यहाँ पर एक रिट फाइल की गई before the honourable high court और ये मांग की गई कि जो प्रोसीडिंग चल रही है ट्रायल कोर्ट में उसे क्वैश किया जाए। प्रोसीडिंग यहाँ पर इनिशिएट हुई थी अंडर द क्रिमिनल लॉ और सेक्शन 409, 120 बी आईपीसी और सेक्शन तेरह वन डी तेरह two prevention of corruption act accused पर लगाया गया था और उसका ट्रायल चल रहा था स्पेशल जज विजिलेंस फर्स्ट पटना के अंदर। यहाँ पर साथियों 1995 में केस बुक हुआ, अल्टीमेटली अक्यूज जो है वो चार्जशीट हुआ और अक्यूज ने कंसर्न ट्रायल कोर्ट में अर्जी दाखिल करी कि उसका ट्रायल जो है वो हैम्पर हो रहा है। यहाँ पर प्रोसिक्यूशन गवाह पेश नहीं कर रही है और अल्टीमेटली डिले भी कॉज हो रही है, तो उसने क्लोजर के लिए भी जो है अर्जी लगाई बट उसे किसी भी रूप में जो है Recognize नहीं किया गया और अल्टीमेटली जब उसने प्रोसीडिंग रद्द करने की मांग करी तो उसे भी ट्रायल कोर्ट ने कंसिडर नहीं करा, जिस कारण उसे हाई कोर्ट में आना पड़ा। क्लियर है? चले आगे अपन, चलिए साथियों, जब वो हाई कोर्ट में अपीयर हुआ तो उसने एक इंपॉर्टेंट कंटेंशन रखा कि मेरे केस में प्रोसिक्यूशन अपने गवाह पेश ही नहीं कर पा रहा है, कि चार्ज फ्रेम होने के छः साल बाद तक तो केवल चार गवाह ही एग्जामिन कराए गए। कोर्ट ने सम्मन, जमानती वारंट, अरेस्ट वारंट तक जारी कर दिए, तब भी विटनेस एग्जामिन नहीं हुए। 21 गवाहों में से उन्नीस सरकारी गवाह हैं और आठ और नौ जो है प्राइवेट गवाह हैं। इसके बावजूद भी कोई गवाह यहाँ पर प्रोड्यूस नहीं किया गया। मेरे विरुद्ध डिपार्टमेंटल क्वेरीज चली, इंक्वायरीज चली और अल्टीमेटली उन प्रोसीडिंग्स को भी रद्द किया गया और मुझे कॉन्सिक्वेंटल बेनिफिट दिए गए। पर चूँकि क्रिमिनल केस चल रहा है तो मुझे ग्रेचुइटी और पेंशन के बेनिफिट्स नहीं मिल पा रहे हैं और डिले जो है मेरे पार्ट पे नहीं है, समझ डिले जो है वो प्रोसिक्यूशन के पार्ट पे है। यहाँ पर स्टेट का कहना यह कि डिपार्टमेंटल प्रोसीडिंग इसके स्कोप जो है वो अलग अलग हैं। अगर आप डिपार्टमेंटल प्रोसीडिंग से बरी भी हो गए, वो प्रोसीडिंग रद्द भी हो गई, तब भी क्रिमिनल केस जो है वो ख़त्म नहीं होता है। और हम गवाह पेश करने के प्रयास कर रहे हैं, बट इसका अभिप्राय ये नहीं है कि कोर्ट रिट पावर एक्सरसाइज करते हुए प्रोसिक्यूशन ने जो है वो क्वेश कर दे। कोर्ट ने यहाँ पर वेरियस जजमेंट्स को कंसिडर किया, फैक्ट्स को Recognize किया और कोर्ट ने सबसे पहले एक बात लिखी कि the right to get a speedy trial is a part and parcel of article 21 of constitution of India. तो ये हमें ध्यान में रखना है और इस बात को रिट्रीव किया है हुसैन खातून में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। इसके अलावा अब्दुल रहमान अंतुले में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने और स्पष्ट किया है कि we are here to live with the human dignity. Expeditious trial and freedom from detention are the part and parcel of the human rights, and that's why keeping the trial on hold for a long time entirely affects the human rights and constitutional rights. और इसके अलावा वकील प्रसाद सिंह के निर्णय को भी जो है रिलाई किया गया और उसमें भी लिखा हुआ है कि फेयर और जस्ट और रीजनेबल ट्रायल जो है ज़रूरी है। अगर ट्रायल स्पीडी नहीं है तो अल्टीमेटली आर्टिकल 21 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो है वायलेशन हो जाता है। तो कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण बात क्या लिखी, the right to get a speedy trial not only extend to trial in the criminal proceeding, it also extend to investigation under the criminal proceeding. तो इन्वेस्टिगेशन और ट्रायल स्पीडली मैनर में होना चाहिए, बट ये प्रोसीडिंग फेयर और रीजनेबल भी होनी चाहिए। और अल्टीमेटली फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस को कोर्ट ने देखते हुए ये Recognize किया कि चूंकि जो ACCUSED का बेसिक राइट था वो प्रॉसिक्यूशन ने जो है अफेक्ट किया है, क्योंकि एक अनकॉन्ट्रोवर्टेड फैक्ट रिकॉर्ड पर क्या आया कि लंबे टाइम तक प्रॉसिक्यूशन ने अपने गवाह पेश नहीं करे। क्लियर है? चले आगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इवन लास्ट टू ईयर में भी कोई गवाह पेश करने का प्रयास नहीं किया गया और 20 साल जो है ये केस खिंच गया। तो ये केस कब तक खिंचेगा इसका कोई स्पष्टीकरण प्रॉसिक्यूशन नहीं दे पा रहा था। तो जहां पर डिले इनऑर्डिनेट है और ह्यूज डिले है और उसका कोई भी कारण प्रॉसिक्यूशन के पास में नहीं है, तो वहां पर ACCUSED के राइट्स अफेक्ट होते हैं, स्पेसिफिकली वो राइट जो उसे स्पीडी ट्रायल का राइट देता है और आर्टिकल 21 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का अभिन्न है। तो कोर्ट ने क्या लिखा, in the facts and circumstances and the legal position the criminal prosecution is liable to be quashed. Clear है? तो मेरा कहना यह है आप सबको कि आप सबसे पहले अपने केस पर वर्कआउट कर लें, उसके बाद आप स्पीडी ट्रायल की मांग करें। उसका बेनिफिट क्या है कि अगर आपको स्पीडी ट्रायल नहीं दिया जाएगा प्रोसिक्यूशन के द्वारा तो आप विटनेस क्लोजर की मांग कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप हाईकोर्ट जा सकते हैं कि साहब विटनेस जब पेश नहीं कर रहे हैं तो प्रोसीडिंग को रद्द करो, कब तक हम जो है केस को फेस करेंगे। और अब तो आपके लिए एक बेनिफिट और भी हो गया कि डिपार्टमेंट ऑफ प्रोसीडिंग चाहे चल रही हो चाहे नहीं चल रही हो, बट वो क्रिमिनल केस को अफेक्ट नहीं करेगी। तो जिसका भी अभिप्राय ये कि अगर प्रोसिक्यूशन डिले कर रहा है, वो डिले इनऑर्डिनेट है, ह्यूज डिले है, आपके राइट्स को अफेक्ट कर रहा है, तो वहाँ पर इस सिनेरियो में आप हाई कोर्ट जाकर स्पीडी ट्रायल की मांग कर सकते हैं और अपने राइट्स को Recognize करते हुए उसे इन्फोर्स भी करवा सकते हैं। तो हमें घबराने का नहीं है, अपने राइट्स को इन्फोर्स करना है। निश्चित तौर पर हम जीतेंगे, निश्चित तौर पर हमारे राइट्स जो है वो इन्फोर्स होंगे। तो साथियों घबराएं नहीं, अपने अधिकारों के लिए लड़ें, निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा। तो साथियों अगर आपको टॉपिक अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।